नमस्कार साथियों, मैं शंभू नाइमा आपका हमारे चैनल Horti Mantra में स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए हैं विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा के लिए MCQS on rose। तो हम चर्चा करेंगे आज रो, रोज़ के विभिन्न प्रश्नों पर जो पहले जो भी परीक्षाएं हुई में उनमें पूछे जा चुके हैं। तो ये सभी जो प्रश्न हैं ये महत्वपूर्ण हैं। यहाँ लिए गए जो सभी प्रश्न हैं ये पिछली परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों पर ही आधारित हैं। किसी प्रश्न में अगर आपको कोई गलती या त्रुटि लगे तो कृपया करके कमेंट करके हमें जरूर बताएं ताकि उस गलती को हम सुधार सकें। तो सबसे पहला हमारा जो क्वेश्चन है या प्रश्न है वो है what is the ideal length of the tip that should be cut from the propagation of rose. Option A है आठ से दस इंच, ऑप्शन बी है दो से चार इंच, ऑप्शन सी है चार से छः इंच और जो ऑप्शन डी है वो है छः से आठ इंच। तो जो क्वेश्चन था कि आइडियल लेंथ क्या होती है टिप की for cut of propagation rose, propagation के लिए जो लेंथ होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए। तो जो हमारा जो आंसर है वो है छः से आठ इंच जो है उतनी हमारी लेंथ होनी चाहिए उस प्रोपोगेशन के लिए। अगला क्वेश्चन है fruit of rose is known as, fruit of rose is known as, rose के फ्रूट को क्या कहा जाता है? A option drupe, B berry, C ballista या डी हेप। तो जो रोज का फ्रूट है उसे कहा जाता है हीप, उसे क्या कहा जाता है? उसे हीप कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आता है rose hip are source of, rose hip जो फ्रूट है वो किसका सोर्स है? ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है vitamin B, option C vitamin C या ऑप्शन डी विटामिन के। तो जो रोज हीप है वो विटामिन सी का अच्छा स्रोत है। अगला प्रश्न आता है which of the following rose species is considered to be the main source of yellow colour in modern rose. Modern rose में येलो कलर के लिए कौन सा जो है स्पीसीज रिस्पॉन्सिबल है येलो कलर के लिए? ऑप्शन ए है रोजा फोइटिडा, ऑप्शन बी है रोजा गैलिका, ऑप्शन सी रोजा मोस्टाटा या ऑप्शन डी रोजा सेंटिफोलिया। तो जो येलो कलर के लिए जो रिस्पॉन्सिबल स्पीसीज है वो है रोजा फोइटिडा। जो रोजा फोइटिडा है वो येलो कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल स्पीसीज है। अगला प्रश्न आता है La Francis is the first variety of, La Francis किसकी फर्स्ट वेराइटी? ए है फ्लोरिबंडा रोज, बी है tea hybrid tea rose, C है पोलियंथा रोज या डी है रिमेम्बर रोज। तो जो ला डी फ्रांस है ये हाइब्रिड टी रोज जो स्पीसीज है उसकी फर्स्ट वेराइटी है, La de France first variety of hybrid tea rose. अगला प्रश्न आता है rose species use for higher oil recovery, किस स्पीसीज से सबसे ज़्यादा ऑयल प्राप्त किया जा सकता है? ऑप्शन ए है रोजा गैलिका, ऑप्शन बी है रोजा डोमासिना, ऑप्शन सी है रोजा इंडिका या ऑप्शन डी है रोजा बर्बोनियाना, रोजा बर्बोनियाना। तो जो आंसर है वो है रोजा डोमेसिना। रोजा डोमेसिना से सबसे ज़्यादा ऑयल प्राप्त किया जाता है। Banjaran is variety of rose belong to the group. जो बंजारन वेराइटी वो किस ग्रुप से बिलोंग करती है? जो बंजारन वेराइटी वो किस ग्रुप को बिलोंग करती है? ऑप्शन ए है hybrid tea rose, option B है होली होली फ्लोरिबंडा रोज, ऑप्शन डी है मिनिएचर रोज या ऑप्शन डी है मस्क्यूरेट टाइप रोज। तो जो बंजारन वेराइटी है वो है फ्लोरिबंडा टाइप की ये वेराइटी, जो फ्लोरिबंडा है उस ग्रुप की ये वेराइटी है बंजारन। अगला प्रश्न आता है dieback disease of rose is caused by, rose की डाईबैक डिसीज किसके कारण से होती है? ऑप्शन ए है फ्यूजरम स्पीसीज, ऑप्शन बी है जेंथोमोनास स्पीसीज, ऑप्शन सी है पीथियम अफेनिडर्मेटम और जो ऑप्शन डी है डिप्लोडियम रोजम। तो जो डाईबैक होती है वो होती है डिप्लोडियम रोजम के कारण। अगला प्रश्न आता है which of the following is thornless variety of rose, इनमें से कौन सी वेराइटी थॉर्नलेस वेराइटी है? ऑप्शन ए है मृदुला, ऑप्शन बी है सुपरस्टार, ऑप्शन सी है हैप्पीनेस और जो ऑप्शन डी है पूसा मोहित। ऑप्शन डी है पूसा मोहित। जो थॉर्नलेस वेराइटी है वो है पूसा मोहित, जो वेराइटी है वो थॉर्नलेस वेराइटी। अब पूसा में मोहित के सिवा कौन कौन सी थॉर्नलेस वेराइटी है? तो वो है ग्रैंड गाला और जो सुचित्रा भी है ये भी थॉर्नलेस वेराइटी है, है रोज की। अगला प्रश्न आता है commercial variety for rose is popular multiply, commercially variety of rose is popularly multiply. जितने भी व्यावसायिक गुलाब की किस्में हैं उनका जो प्रवर्धन है वो किसके द्वारा होता है? ऑप्शन ए है एयर लेयरिंग, ऑप्शन बी है बडिंग, ऑप्शन सी है टिप कटिंग या ऑप्शन डी है टिश्यू कल्चर। तो जो रोज में प्रॉपरली जो पॉपुलरली जो मल्टीप्लिकेशन या प्रोपोगेशन होता है वो होता है बडिंग के द्वारा, वो होता है बडिंग के द्वारा। अगला प्रश्न आता है name most popularly used root stock of rose under North Indian condition. North Indian condition में कौन से रूट स्टॉक का उपयोग ज्यादा किया जाता है? ऑप्शन ए है रोजा गैलिका, ऑप्शन बी है रोजा डोमेसिना, ऑप्शन सी है Rosa indica variety odorata, option D है रोजा मल्टीफ्लोरा। तो जो नॉर्थ इंडियन प्लेन्स हैं वहाँ के लिए जो रूट स्टॉक यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है Rosa indica variety odorata, variety odorata. और जो ये ये जो रूट स्टॉक है use for north Indian condition, इसके साथ साथ ये महाराष्ट्र में भी इस रूट स्टॉक को उपयोग किया जाता है। और ये जो रूट स्टॉक है ये resistant to drought and powdery mildew के लिए रेसिस्टेंट है। अगला प्रश्न आता है which of the following countries develop blue rose cultivar. सबसे पहले ब्लू रोज कल्टीवर को किस कंट्री ने डेवलप किया था? ऑप्शन ए है India, option B China, option C Japan या ऑप्शन डी कोलंबिया। तो सबसे पहले जो ब्लू रोज का जो वेराइटी है वो डेवलप की गई थी जापान के द्वारा, सबसे पहले डेवलप किया था जापान ने। First cultivar of rose related to doctor BP Pal. जो डॉक्टर बीपी पाल थे, जो रोज ब्रीडर थे, उनसे सबसे पहले कौन सी वेराइटी है जो उनसे रिलेटेड थी? Option A Dultan, option B rose Sharbat, option B Aruna या ऑप्शन डी महक। तो जो फर्स्ट कल्टीवर है रोज जो रिलेटेड था बीपी पाल से वो था रोज शरबत। अगला प्रश्न आता है rose garden is located at. Rose garden कहाँ स्थित है? Option A Bhopal, option B है चंडीगढ़, ऑप्शन सी दार्जिलिंग या ऑप्शन डी नागपुर। तो रोज गार्डन कहाँ स्थित है? तो जो रोज गार्डन है वो स्थित है चंडीगढ़ में, और जो रॉक गार्डन है वो भी चंडीगढ़ में ही स्थित है। अगला प्रश्न आता है येलो कलर रोज स्पीसीज, इनमें से कौन सी येलो कलर वाले रोज की स्पीसीज है? ऑप्शन ए है Rosa gallica, option B Rosa hyemale, option C Rosa indica या ऑप्शन डी रोजा सेंटिफोलिया। तो जो रोजा ह्यूमेल है ये जो येलो कलर की फ्लावर स्पीसीज है। अगला प्रश्न आता है shoot and root pruning is done in, ये आईडी लिखा है, ये इज है जो शूट एंड रूट प्रूनिंग इनमें से किसमें की जाती है? तो जो शूट एंड रूट प्रूनिंग है वो किसमें की जाती है? ऑप्शन ए है मैंगो, ऑप्शन बी है गुआवा, ऑप्शन सी बेर या ऑप्शन डी रोज। तो शूट एंड रूट प्रूनिंग की जाती है वो की जाती है रोज में। अगला प्रश्न आता है thornless root stock of rose Nishkant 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 develop by. जो निष्कंत रूट स्टॉक है थॉर्नलेस रोज का वो कहाँ से डेवलप किया गया था या, या किसने डेवलप किया था उसको? तो वो ऑप्शन ए है IIHR Bangalore, T N E N U, T N A U Tamil Nadu agriculture university, IARI या CISH लखनऊ। तो जो रूट स्टॉक है ये थॉर्नलेस निश निष्कंत ये डेवलप किया गया था IIHR बेंगलोर के द्वारा, इसको IIHR बेंगलोर ने डेवलप किया था। अगला प्रश्न आता है which of the following is use for wreath purpose. इनमें से कौन सा स्पीसीज जो व्रेथ पर्पस के लिए उपयोग किया थी? ऑप्शन है white scented rose, option B है कलर्ड रोज, ऑप्शन सी है वाइट ग्लेडियोलस या ऑप्शन डी कलर्ड ग्लेडियोलस। तो जो वेथ पर्पस के लिए जो यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है white scented rose. White scented rose को वेथ पर्पस के लिए उपयोग किया जाता है। अगला है ग्लेडिएटर इज वेराइटी ऑफ, निम्नलिखित में से किसकी ग्लेडिएटर वेराइटी है? ऑप्शन ए है rose, option B carnation, option C chrysanthemum या ऑप्शन डी कॉर्नफ्लावर। तो जो ग्लेडिएटर वेराइटी है ये वेराइटी है रोज की। अगला प्रश्न आता है bent neck is major problem है, निम्नलिखित में से किसमें बेंट नेक होता है? ऑप्शन ए है रोज, ऑप्शन बी है कार्नेशन, ऑप्शन सी जरबेरा या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं या नन ऑफ दिस। तो जो बेंट नेक है वो होता है रोज का ये डिसऑर्डर है। अगला प्रश्न आता है most suitable rose pruning time. तो जो रोज में प्रूनिंग कब किए थे जनरली? ऑप्शन ए है अक्टूबर नवंबर, ऑप्शन बी है नवंबर दिसंबर, ऑप्शन सी है जुलाई टू अगस्त या ऑप्शन डी है जनवरी दिसंबर टू जनवरी। तो जो रोज में प्रूनिंग की जाती है वो की जाती है अक्टूबर से नवंबर के दौरान। अगला प्रश्न आता है the, the pre the perpetual flowering is known as father of modern rose. इनमें से परपेचुअल जो फ्लावरिंग है वो, वो किसका इज नोन एज वो फादर कहा जाता है? तो वो कहा जाता है पर person pink China rose, Hume blues को या पार्क्स टी चाइना रोज या shelter Slater crimson China rose. तो निम्नलिखित में से जो स्लेटर क्रिम्सन चाइना रोज है इसको ही परपेचुअल फ्लावरिंग का फादर कहा जाता है। Which of the following root stock are suitable for growing rose in sandy loam and clay soil respectively? इनमें से कौन सा रूट स्टॉक है जिसका उपयोग सैंडी सॉइल और क्ले सॉइल के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है रोजा इंडिका वेराइटी ओडोराटा और Rosa carica, Rosa carica and Rosa indica variety odorata, Rosa rametii and Rosa laxa, Rosa laxa and Rosa manettii. तो जो रोजा इंडिका है इसको सैंडी सॉइल के लिए और जो रोजा केनिका है इसको क्ले सॉइल के लिए ये बेस्ट सूटेबल है। अगला प्रश्न आता है in inert medium widely use in waste in hi tech horticulture production of rose. जो वेस्ट मटेरियल है वो कौन सा जिसका hi tech horticulture में रोज प्रोडक्शन के लिए किया जाता है? ऑप्शन है वर्मिको वर्मिकुलाइट, ऑप्शन बी है परलाइट, ऑप्शन सी कोकोपीट और जो ऑप्शन डी है रॉकवूल। जो कोकोपीट है उसका उपयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है hi tech horticulture में फॉर रोज प्रोडक्शन के लिए। अगला प्रश्न आता है which of the following Indian rose variety is believed to have contributed chocolate brown colour of the present day rose. इनमें से कौन सी वेराइटी है जो, जो प्रेजेंट आज के दिन में जो चॉकलेट ब्राउन कलर की जो वेरा पेटल्स होते हैं उसका पेरेंट मानी जाती है। ऑप्शन ए है पूसा मुस्कान, ऑप्शन बी है मोहिनी, ऑप्शन सी है मृणालिनी और ऑप्शन डी है मनमाथा, मनमथा। तो जो मोहिनी है इसको ही जो चॉकलेट ब्राउन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है प्रेजेंट डे में। तो जो पूसा मोहिनी है ये कहाँ से निकली है? तो Pusa Mohini is obtained by crossing of C pearl tetraploid and Schola diploid, ये इन दोनों की क्रॉस से बनी है पूसा मोहिनी, जिसका जो फ्लावर कलर होता है वो चॉकलेट ब्राउन कलर का होता है। अगला प्रश्न आता है major constitute of rose oil. Rose oil में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? ऑप्शन है जीरानोल, ऑप्शन बी है सिट्रोनेल, सिट्रोनेल, ऑप्शन डी है सिट्रल या ऑप्शन डी है रोजल। तो जो सबसे ज्यादा ऑयल में जो पाया जाता है कंस्टिट्यूट वो पाया जाता है सिट्रोलोल, सिट्रोनेलोल। अब इसमें कौन कौन कितना पाया जाता है? जो major compound of the this oil were citronellol पंद्रह दशमलव नौ से पैंतीस दशमलव छः, जीरानोल आठ दशमलव तीन से तीस दशमलव दो, नेरोल चार दशमलव से नौ दशमलव छः, नानाडिकेन चार दशमलव पाँच से सोलह, हाइनोस्केन ये है दो दशमलव छः से सात दशमलव नौ और लिनानोल पाया जाता है जीरो दशमलव सात से दो दशमलव आठ प्रतिशत। अगला प्रश्न आता है which of the following is desirable in rose production. इनमें से कौन सा रोज प्रोडक्शन के लिए वांछनीय होता है? ऑप्शन ए है बुल हेड, ऑप्शन सी है बॉटम ब्रेक्स, ऑप्शन डी है ब्लाइंड शूट और जो ऑप्शन डी है बेंट नेक। तो जो डिजायरेबल या वांछनीय होता है वो होता है बॉटम ब्रेक, जो है ये रोज प्रोडक्शन के लिए वांछनीय डिजायरेबल माना जाता है। Suitable day and night temperature for rose plant, मतलब रोज प्लांट के लिए सुटेबल डे और नाइट टेम्परेचर कितना कितना होना चाहिए? ऑप्शन ए है 25 से 30 डिग्री डे टेम्परेचर से 15 डिग्री सेल्सियस या 20 से 25 टू 40 डिग्री सेल्सियस, 15 से 20 से 30 से 35 डिग्री सेल्सियस, नोनो दिस. तो जो सुटेबल डे और नाइट टेम्परेचर होना चाहिए वो होना चाहिए कितना? 25 से 30 डिग्री सेल्सियस से 15 से 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। अब अगला प्रश्न आता है what is ideal time of budding in rose under North Indian condition. North Indian condition में रोज का बडिंग टाइम क्या होता है? ऑप्शन ए है September to October, option B है जनवरी टू फरवरी, ऑप्शन डी है मार्च टू अप्रैल और ऑप्शन डी है जून टू जुलाई। तो जो ऑप्शन है, जो आंसर है हमारा वो है जनवरी टू फरवरी जो है मोस्ट सुटेबल या आइडियल टाइम है नॉर्थ इंडियन कंडीशन में रोज की बडिंग के लिए। अगला प्रश्न आता है what is causal organism of black spot disease in rose. Rose में ब्लैक स्पॉट डिसीज किसके कारण से होती है? ऑप्शन ए है डिप्लोकेरपोन रोजी, Phryganeium species, Sphaerotheca पनो पनोसा वेराइटी रोजेसी या नोन ऑफ दिस। तो जो ब्लैक स्पॉट डिसीज होती है वो डिप्लोसेरा रोसी के कारण होती है रोज में। अगला प्रश्न आता है bent neck is disorder found in, जो बेंट नेक डिसऑर्डर है वो किसमें होता है? ऑप्शन ए है ग्लेडियोलस, ऑप्शन बी है रोज, ऑप्शन सी है कार्नेशन या ऑप्शन डी है ट्यूबरोस। तो जो बेंट नेक है ये मेजर डिसऑर्डर है किसका? रोज का। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which of the following is recognized as first hybrid tea rose variety in the world. First hybrid tea rose की कौन सी वेराइटी है वर्ल्ड में? ऑप्शन ए है ला फ्रांस, ऑप्शन बी है पीस, ऑप्शन सी है इली, इलिना और ऑप्शन डी है मिस्टर लिंकन। तो जो ला फ्रांसिस है, फ्रांस है, वो हाइब्रिड टी रोज की फर्स्ट वेराइटी है। किसी भी प्रश्न में अगर आपको कुछ गलती या त्रुटि लगे तो कृपया करके कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।